हेलो इस्टूडेंट्स मैं जोगल माईश्वरी वेलकम करता हूं अपने इस यूट्यूब प्लेटफर्म पे लास्ट क्लास में अपन प्रापर्टीज ऑफ ए भी बढ़ रहे थे अपने तीन प्रापर्टिया बढ़ लिया और सुपरकुश्यन भी कर लिया ठीक है तो आज स् जोथा गुणतर्म क्या एपी का दी सम अफ दी टम्स अफ एपी एक्वीडिस्टेंट फ्रॉम दी बिगिनिंग एंड एंड इस कॉंस्टेंट एंड एक्वल टू दी सम अफ फर्स्ट एंड लास्ट टम समांतर शेड़ने में प्रतम तथा अंतिम पद से समांधुरी पिष्थित पदों का योग्ध् की योग्फ़ल रहता है यह पर्थम तथा अंतिम पद के योग्ध के समान रहता है यह प्रपर्पर्टी कहना क्या चाहरी है औ가ई मालन लोn ये एपी है ठीक है क्या कह रहा है the sum of the terms of an ap equidistant equal distance from the beginning and end is constant and is equal to the sum of first and last term property के रही मानलो यह first term है और यह last term है na first term and last term का sum है a1 plus a6 यह sum और किसके equal होता है first and last term से जो equal distance पर terms है first term से कोई है a2 और second term से a5 यह equal distance पर है तो a2 plus a5 इसका sum constant रहेगा और first and last के equal आएगा यही तो बोला है the sum of the terms of an ap equidistant from the beginning and end beginning a1 है a1 से मैं जा रहूँ second term है na भई एवन से first step पर यह है और second step पर यह है यह मानलो तो a1 से दो कदम दूर a3 है वैसे a6 से दो कदम दूर कोई है a4 है तो इस a3 और a4 का जो sum है a3 plus a4 है ना sum of the term from beginning and end is constant पहली बाद तो constant रहेगा and equal to और किसके equal होगा the sum of first and last term first and last term कौन है a1 plus a6 इसके equal होगा समांतर श्रेणी में प्रथम तथा अंतिम पत से समांधूरी परिस्तित पदों का योगफल समांतर श्रेणी मांग मैंने यह लेली 2,4,6,8,10 ठीक है यह समांतर श्रेणी लेली यह किरा है प्रथम तथा अंतिम पत से समांधूरी परिस्तित प्रथम पत से एक कदम दूर है च्यार अंतिम पत से एक कदम दूर है आंट च्यार प्लस आंट को जोड़ा कितना है 12 constant है का योगफल अचर होता है अचर है तता यहा प्रत्यम तता अंतिम पद की योगफल के बराबर होता है प्रत्यम कौन है दो और अंतिम पद है दस और दो प्लस दस भी कितना होता है 12 तो बस यह AP की property है कि चाहिए कितनी ही बड़ी AP हो जितना distance आगे जाओगे और उतना distance प एक फल होगा जैसे यहां से A3 पर गए यहां से A4 आये तो A3 प्रस A4 यह होगा A1 प्रस A6 चलो यह तो चलो एवन नमबर अफ़ टर्म से ओड़ होगा तो क्या होगा देखो ओड़ होगा तो क्या होगा जैसे भाई यह तो यह वाल माल लिए पी 1, 2, 1, 2, 1, 2, 4, 6, 8, 10, और 12 एक और लिता हूँ 14 यह ओड नमबर अफ़ टर्म से ठेक है फर्स्ट एंड लास्ट टर्म का सम पर्थम बथा अंदिम बद का योग कितना है 2 प्लस 14 कितना हुआ 16 2 प्लस 14 एकवल टू 16 हुआ इसे एक कदम आगे हो इसे एक कदम बिच्छा हो एकवल इस्टेंस पर 4 प्लस 12 भी कितना होगा 4 प्लस 12 भी होगा 16 इसे 2 कदम आगे इसे 2 कदम बिच्छा हो 6 प्लस 10 भी 6 और 10 भी कितना होगा 16 अब देखो तो प्रतम और अंतिम पद से समान दूरी पर टम्स कम से कम मिलने चाहिए ना तो टम मिल रहे है अब यहां से चार कदम आ गया है एक दो तीन चार चार पर एट मिला एक दो तीन चार एट ही मिल रहे है तो एट प्लस एट भी क्या होगा 16 जाने कि जो ओड में है एक तरसे उसका डबल मिल रहा है ना 8 इंटू 2 16 या यह कंसेट लगा उतो भी सही है कि इससे चार कदम पर 8 मिला इससे भी चार कदम पर 8 मिला 8 प्लस 8 क्या होगा 16 होगा तो आएगा हमेसा 1st and last के एकवल यह प्रोपरटी है यह नोट करो इस पर कुशिन करते हैं इस प्रोपरटी पर तो कुशिन देखो भई कुशिन क्या है यदि A1 A2 A3 डॉट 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 A N समानतर श्रिणी में हो तो इस श्रिणी के 24 पदों का योगफल ग्याद करो जबकि दे रखा है कि A1 प्लस A5 प्लस A10 प्लस A15 प्लस A20 प्लस A24 दोसो पत्तिस के एकवल है इफ A1 A2 A3 डॉट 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 A N are in A P तो देखो करना क्या है सिंपल सी बात है यह करहा है 24 टंक्स का सम बताओ तो जो पुछा है वो बताओ सम टॉट ग्याद ग्या होता है N by two फ्रस्ट टंब प्लस लास्ट अन पदों का योगफल क्या होता है इसने पुछआ है 24 पदों का योगफल है ना, sum of first 24 terms तो s24 equal to क्या होगा 24 by 2 first term plus a24 term 24 पतों का योख्रश बुच्छा है तो 24 पता 2 परथम पद even और अन्थि पद choice ही बुच्छा है मैं तो a24 a choice ये निकालना पनको तो हमें निकालना है s24 equal to 2 बारा choice 12 into a1 plus a24 24 तो बारा में multiply करानी है A1 प्लस A24 की इतना ही करने है अब जो data दे रखा है इसको सोचते है ना देखो बहुत टोटल पद है चोईस ठीक है और इसमें कुछ का योगफ़ दे रखा है 235 के बराबर है ना तो समझो हुई चाद दे रखा है देखो A1 प्लस A5 प्लस A10 प्लस A15 प्लस A20 प्लस A20 प्लस A20 प्लस A20 प्लस A20 चोईस चलो यह तो बड़े है इस पर विचार करते हैं कि अब ज़र ध्यान दो A1, A2, A3 से लेकर A चोईस है सुनना मेरी बात ध्यान से इसमें देखा है A5 और A20 अन्दास लगओ यह है का तो A5 का है एक से चार पत बाद है है ना A1 के बाद A2, A3, A4 और A5 तो A से कितना आगे है A से 5th place के उपर है ना 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5 तो A से कितनी distance पर है एक, दो, तीन, चार ए से 4th place पर है A5 A20 का है तो A24, 24 के पहले क्या आएगा 23, फिर 22, 21 और 20, लास्ट से 4th place पर, 1st, 2nd, 3rd, 4th place पर है 20 है समझे जो तो A1 से A5 है चार कदम दूर और A24 से A20 भी कितना है चार कदम दूर है ना यह यह देख लो 5-1, 4 होता है और 24-20 भी चार होता है इसका मतलब A5 प्लस A20 यह प्रापटी लगाता है प्रतम तथा अंतिम पद से समान दूरी परिस्तित पदों का योगफल प्रतम और अंतिम पद के योगफल के बराबर रहता है यह किसके बराबर होगा A1 प्लस A24 के प्रापटी क्या लगाई कि फर्स्ट एंड लाश्ट टम का सम किसके एकल होगा इससे एकल डिस्टैंस पर जो भी टम अवेलबल है उनके सम के तो फर्स्ट से A5 और A24 से A20 इकल डिस्टैंस पर है तो इनका सम फर्स्ट एंड लाश्ट टम के एकल होगा तो A5 फ्लस A20 बराबर होगा A1 प्लस A24 और ध्यान से देखो भई यह A10 और A15 की चर्चा करते है तो जार देखो 10 माइनस एक 9 होता है और चोईस माइनस 15 भी कितना होगा 9 होगा तो A1 से 9 कदम दूर A10 है और A चोईस स A15 प्लस A15 एकवल होगा A1 प्लस A24 गया तो सब एकवल है तो ध्यान से देखना मेरी बात को अपन को इसकी वेल्यू निकालनी है है ना इसकी वेल्यू निकालनी है A1 प्लस A24 गया तो जार A1 प्लस यह A24 इसको एक साथ लिख लिया मैं A5 A5 प्लस A20 इसको भी क्या लिख दि A10 प्लस A15 को भी क्या लिख दिया A1 प्लस A24 तो यह A1 प्लस A24 यह बड़ा A5 प्लस A20 को क्या लिख दिया A1 प्लस A24 और A10 प्लस A15 को भी क्या लिख दिया A1 प्लस A24 यह किसके एकवल है 225 के ठीक है अब देखो भई एक बार A1 प्लस A24 दूसरी बार A1 प्लस A24, तीसरी बार A1 प्लस A24, कितनी बार है, तीन बार है, तो 3 टाइमस A1 प्लस A24, किसके एक वल है, 225 के, तो A1 प्लस A24 की विलू क्या आगई, यह 3 मल्टिप्लाइम है, इधर आए तो डिवाइड में, 3 7 जा 21, 1 बचा 15, 3 5 जा 15, तो S24 निकालना है, 24 प 24, तो 12 इंटू, A1 प्लस A24 कितना हो गया, 75, S24 कितना हो गया, 12 5 जा 60, बारे पान सांट का 0, पावर छे, फिर 12 7 जा कितना हो गया, 84, 84 और 6 कितना हो गया, 90, 900 आगया बई, सम्ध, बारा पतों के योगफ्ल कितना हो गया, 900, ठेकिया, इसको बताल जारता हूँ, तो next property देखते हैं भई, next property के AP कि, every term of an AP, except first term, यहना, first term को छोड़ कर, every term of an AP is average of terms equity distant from it, समांतर स्रेणी का प्रती एक पत, पहले पत को छोड़ कर है न, अपने से समांदूरी परिष्थित, पतों के योगफ्ल का आधा होता है, क्या है समझते हैं, जैसे मैंने एक AP मान ली, 2, 4, 6, 8, 10, पहला पत छोड़ दो भई, इसको छोड़ दो, इसके लावा जो भी term है न, every term of AP, is average of terms equity distant from it, इस AP का कोई भी पत, है न, पहले पत को छोड़ कर, अपने से समांदूरी परिष्थित, पतों के योगफल का आधा होता है, जैसे मैं 4 पर गया, 4 से एक step आगे 6 है, और 4 से एक step पीछा है 2, तो यह 4 क्या होगा, 2 and 6 का sum का half, यान इसको बोलते हैं, अपने average है न, आउसत, तो 4 किसके बराब होगा, 2 plus 6 बटा 2, 8 बटा 2 यानि की 4, जैसे मानो 6 उठाओ, तो 6 क्या होगा, अपने से समांदूरी परिष जैसे पदो के योग का आदा, 6 क्या होगा, एक भी distance पर जो भी terms है, उनके sum का half कर दो, 6 आजाएगा, जैसे 6 से एक step आगे 8 है, और एक step बीचे 4 है, तो 8 plus 4 का half कर दो यार, 12 बटा 2, 6 आएगा, या 10 और 2 ले लो, 10 plus 2, 10 plus 2 का half कर दो, 12 by 2 तो भी क्या आएगा, 6 ये अपने अभी, पिछे वाली property में discuss किया था, क्या किया था मैंने, कि मैंने ये बताया था तुम्हें, कि यार, first term and last term का sum क्या होता है, अपने से equal distance, पर जो भी time उनके sum के equal, तो ये होगा 4 plus 8, और ये होगा 6 plus 6, या देना, 6 plus 6, तो ये भी तुम्हें कह सकता हूं, कि यार, 6 का double है, 6 का double है, ये 12, या यूँ कि तो कह सकता हूं, कि first and last term का half है 6, ये कुछ ऐसा ही है ना, first and last term का half है 6, तो 10 plus 2 का half, 6 है, तो फिट से एक नई property बढ़ा दे, क्याकि इसमें सोच नहीं पाएंगे, तो ये ध्यान रखना, first term को छोड़कर कोई भी time है, अगर उससे equal distance पर जाओगे, तो उनके sum का half, जिसको आपने बोलते है, average, हिंदी मों कहता है, और ये भी लिखा सकता है, कि समानतर शेंडी का प्रत्येक पद, पहले पद को छोड़कर, ठीक है, जो भी है, समान दूरिप्रेश्थित, जो भी पद है, उनका औस सत होता है, है ना, average होता है, उन 20, कितना, 60, 60 का अधा, कितना आएगा, 30, तो ये प्रापट्टी है, इस पर एक और कुशिन कर लेते हैं, नो डॉन कर लो, तो भाई, प्रापट्टी 4 और प्रापट्टी 5 है ना, दूनों प्रापट्टी से mix-up कुशिन कर रहे हैं, इस बार हैं ना, तो बढ़े ऐसे करते हैं, कुशिन बढ़ो, इसकी वेल्यू दे रखी है 693, वेर a1, a2, a3, a21 are in ap, then सिग्मा i equal to 0 to 10, a2i प्लस 1 की वेल्यू बढ़ानी, यदि सिग्मा j बराबर 1 से 21 a j, इसका मानने 693, जहां a1 से लेकर a1 के समांतर श्रेणी में है, तो आपको i बराबर 0 से 10, a2i प्लस 1 का मान बताना है, ठीक है, कड़ते हैं, सिग्मा j बराबर 1 से 21 a j का मानने 693, इसका मतलब क्या है, पहले ही समझो, सिग्मा j equal to 1 to 21 a j, इसका मानने 693, ठीक है, j बराबर 1 रखो, तो a1, सिग्मा का मतलब होता है, प्लस, j बराबर 2 रखो, a2, सिग्मा का मतलब, प्लस, a3, प्लस, एक से लेकर कहां तक चलेंगे, a21 तक, a21 तक चलना है अपन को, तो a1, प्लस, a2, प्लस, a3, प्लस, a4, से लाश्ट, j बराबर 21, इन सबका समय 693, ठीक है, तो यह लिखावा है, इसका मतलब यह है, कि j बराबर 1 रखो, a1, सिग्मा का मतलब, प्लस, a2, प्लस, a3, प्लस, a4, कहां तक चलना है, 21 तक, तो j बराबर 1 से 21, सबका योग है 613, अब यह a1, a2, a3 किसमे है, aP में, अब aP में है, तो aP के 21 प्लस का योगफल अपन निकाल सकते हैं, हम फाइंड कर सकते हैं, sum of first 21 terms, क्या होता है, 21 पतो को योगफल, n बाइ 2, तो 21 बाइ 2, first term प्लस, last term, तो a1 प्लस, a21, इसकी value आगई 693, सिधी सिवात है, अब देखो, यह 21 मुल्टिप्लाय में है, उदर डिवैड में है, डिवैड में है, उदर मुल्टिप्लाय में है, तो a1 प्लस, a21, a1 प्लस, a21, इसकी value क्या आगई, 693 इंटू 2 अपॉन 21, 693 इंटू 2 अपॉन 21, ठीक है, a1 प्लस, a21 की value क्या आगई, a1 प्लस, a21 क्या आगई, 21, 3 जा, 63, कितना बचा, 693 था ना, हाँ ठीक है, 21, 3 जा, 63, यह बच गया, 6, फिर 63, 21, 3 जा, 63, 33 इंटू 2 आगई, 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 33 इंटू 2, यानि कितना हो गया, 66, तो first term, और 21st term, इसका sum, इसका योग आगई, 66, यह तो ही आगई, पूछा क्या इसने, पूछा इसने यह देखो, यह question mark दे option दे रखेंगे, तो जो पूछा है, उसको solve solve कर रहा हूँ, इसने क्या पूछा है, sigma i बराबर 0 से 10, 8, 2i प्लस 1, यह पूछा है इसने, तो देखो बई, आई बराबर 0 से कहां तक चलना है अपनको 10 तक, आई बराबर 0 रखो, तो 2 इंटू 0 प्लस 1, तो 0 प्लस 1 प्लस 1, तो यह A1 आएगा, sigma का मतलब प्लस, A1 बराबर 1 रखो, 2 इंटू 1, 2 प्लस 1, 3, A3 आएगा, वैसे आई बराबर 2 रखो, 2 इंटू 2, 4, 4 प्लस 1, 5, 5 ऐसे चलते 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 लास्ट में आई पराबर क्या रखेंगे 10 2 x 10 20 20 प्लस 1 21 इसने इसकी विली बुचिए भई A1 प्लस A3 प्लस A5 प्लस A9 यह दो दो क्या पार है ना 1 3 5 7 9 11 चलते चलते लास्ट में 21 इसका सम पूच लिया इसने अब data देखो अपन को क्या क्या पता है अपन को first data से ही चीछ पता है कि A1 प्लस A21 66 first data से इतना पता है A1 प्लस A 26 है अच्छा अब property यूज़ करते है 4 and 5 property 4 थी कि समान दूरी परिस्तित पदों का योगफल प्रत्थम और अंतिम पद के योगफल के बराबर होता है, property 4 क्या थी first and last time का sum अपने से equal distance पर जो भी time है उनके sum के equal होता है तो ध्यान से देखो भई a1 plus a21 a1 plus a21 ये कितना है, हमें पता है 66, ठीक है अब a1 से मैं दो कदम आगे गया है तो a3 मिलेगा, और a21 से दो कदम पिछे आओ तो a19 मिलेगा a21 है इससे एक कदम पिछाया, a20 एक और कदम पिछाया, a19 तो a1 से एक कदम, दो कदम आगे गया, a3 मिला a21 से दो कदम पिछाया a19 मिला तो property 4 से क्या a3 plus a19 किसके बराबर होगा, ये भी 66 के होगा, अब पुछा क्या देखो, a1 plus a3 plus a5 dot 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 a21, तो ध्यान से देखो अब बाते इसके पहले क्या होगा, a19 होगा, a1 2, वह दो-दो का क्या चल रहा है 1 है, 1 के बाद 2, 3 है, 5 है तो 21 से 2 के पहले 19 आएगा, इससे 2 के पहले a17 आएगा, समझ रहो मैं तो इस ap की बात कर रहा हूँ कि ap की property से हमें यह पता है कि equal distance पर जो भी terms है, उनका sum first and last term के sum के equal होगा तो यहां से देखा तो पता चला कि a3 और a19 का sum a1 plus a21 के बराबर होगा, और a1 plus a21 66 है, तो a3 plus a19, a66 वैसे ही, आगे के a5 और उससे दो कदम पीच्छा हो, इसे दो कदम और आगे गई, 3 में दो कदम हो जोड़ो, a5 पे पहुंच जाएंगे इसे दो कदम पीच्छा हो, तो a 18, 17 पर पहुंच जाएंगे, यह भी 66 होगा, और दो कदम आगे जाओ a7 और और दो कदम पीच्छा हो, तो कितना ये भी कितना आएगा 66 आएगा दो दो कदम का खेली क्यों खेल रहा हूं ये बुचा है इसने A1 प्लस A3 प्लस A5 से 19 दिख रहा है A1 प्लस A21 किसके बराबर होगा A3 प्लस A19 के वैसे A5 प्लस A17 के वैसे A7 प्लस A15 के और थोड़ा के जाएंगे A9 प्लस A13 के तो उस AP का यूज़ कर लिए फिफ्थ प्रपरटी यूज़ कर ली लेकिन अब इससे दो कदम आगया हूंगा A11 आएगा और इससे दो कदम पीछा हूंगा तो भी A11 आएगा तो अब प्रपरटी 5 यूज़ करता हूँ क्या काता है मैंने प्रपरटी 5 मुझे से मुझे A11 निकालना है A11 अपने से एक्वल डिस्टेंस पर जो भी टम से उनके सम का हाफ होता है तो A11 से मैं एकदम फर्स टम पर पहुंच गया और A11 से एकदम लास्ट टम पर पहुंच गया A11 से दोनों बराबर दूरी पर है तो A11 की जो वैल्यू है वो क्या होगी A1 प्लस A 21 का हाफ ठीक है क्या तो A11 ऐसे आ जाएगा यह और टम है तो बीच वाला टम उसका क्या होगा आद़ होगा A1 फर्स एंड लास्ट टम के सम के है ना उसका हाफ होगा तो A1 प्लस A21 कितना है 66 अपॉन 2 कितना 33 तो इसने पुछा क्या है वई इसने यह पुछा है A1 प्लस A3 प्लस A5 प्लस A7 प्लस A9 प्लस A11 ठीक है ना 13 15 17 19 और 21 का सम पुछ है तो A1 प्लस A21 66 है A3 प्लस A19 प्लस A66 यह भी यह भी यह भी यह भी कितनी वार 66 है पांच वार 66 है तो 5 इंटू 66 प्लस A11 बचा बीच में बागी सब उठा लिया पनने A11 बचा है तो A11 के लिए कितनी है 33 है 6 5 जा 30 का 0 पावर 3 6 5 जा 30 30 और 3 33 और 33 और 33 और 33 और 33 तो 363 आंसर आ गया ठेक है क्या तो प्रापर्टी और सारी यूज गी है एक और और देख लो सबसे विले इसने कहा कि इसका सम 693 है तो मैंने सिग्मा की वैल्यू रखी A1 प्लस A2 इन सब का योग किता है 693 एक्किस पदों का योगफल बुच्छा है 21 बटा दो प्रथम पत प्लस अंतिम पत है ना 21 बाई टू फर्स और लाश्ट टम का सम 693 इससे A1 प्लस A21 निकाल लिया 66 अब इसमें पूचा है कि इसकी वेली पता दो 2I प्लस 1 I equal to 0 to 10 इसको देखा तो पता चला यह तो यह पूच रहा है A1 plus A3 plus A5 plus A7 plus A9 plus A11 plus A13 plus A15 plus A17 plus A19 plus A21 यह पूच रहा है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आ, नो, दस, इग्यार, फ्रोटकल 11 टम का सम बुछ रहे हैं, हमें पता यह AP है, तो इस AP को देखते हैं यह पता तोलो, कि यहां से दो कदम आगे A3 है, और दो कदम पिछे A19 है, इसका सम किसके बराब होगा, इसका योग A1 प्लस A21 क किसके इक होलोगा, A3 प्लस A19, यह किसके बराब होगा, A5 प्लस A17, यह किसके बराब होगा, A7 प्लस A15, A9 प्लस A13, यह बच गया, अब A11 से, एक, दो, तीन, पांच कदम पहले A1 है, और पांच कदम बाद में A21 है, तो प्रॉपर्टी 5 क्या थी, गुणधर्म 5, कि जो AP क कोई भी पद है, अपने से समान दूरी प्रहिस्तित, पदों के योग का अदा होगा, है ना, तो A11 क्या होगा, Average होगा, A1 प्लस A21 का, तो A11 निकाल दे होगा, A1 प्लस A21.2, तो इसकी बेलू भी 66, इसकी भी 66, इसकी और A, A5 और A, 17 की 66, A7, A15, A9, A13, सब की 66 है, तो 66 5 पांच बार है, तो 5 इंटू 66, और A11 की वेलू 33, इसे 363 आ साएगा, है ना, तो इन प्रापर्टी पर ये जो कुश्चिन है, एकदम प्रापर्टियां क्लियर कर देता है, तो तुम्हें फिर भी कोई डाउट हो, तो तुम कमेंट कर देना, पांस वरदी दूंगा, तो नो प्रापर्टी, 6th प्रापर्टी क्या है, if each term of an AP is increased, decreased, multiplied or divided, increased, decreased, addition and subtraction से है, ना, तो if each term of an AP is increased, decreased, multiplied or divided by the same non-zero number, then the resulting sequence is also an AP, यदि किसी समांतर श्रेणी में कोई अशुन्य शंक्या, अशुन्य मतलब नौम जिरो नंबर है न, जिरो के लावा कुछ भी, जोडा, गटाया, गुना या भाग किया जाए, तो वह श्रेणी भी समांतर श्रेणी होगी, जैसे, एक सिरीज है माल लो, 2, 4, 6, 8, 10, ठीक है, इस एपी के हर पद को, हर टम को मैं प्लस 2 से जोड रहा हूं, तो 2 प्लस 2, 4, 4 प्लस 2, 6, 6 प्लस 2, 8, 8 प्लस 2, 10 और 10 प्लस 2, 12, तो अगर इस समांतर श्रेणी के हर पद में मैंने 2 जोड दिया, तो यह जो रिजल्टिंग सिरीज है, जो प्राप्ट श्रेणी है, वो भी क होगी की नहीं होगी, यह पी है, बिल्कुल 6-4, 2, 8-6, 2, एपी, इस सिरीज में, जो फर्स सिरीज है, इस में मैं 2 गटा रहा हूं, माइनस 2 कर दिया, तो 2-2, 0, 4-2, 2, 6-2, 4, 8-2, 6, और 10-2, 8, यह भी रिजल्टिंग सिरीज क्या है, एपी है, तो किसी भी समांतर अब मल्टिप्लाईगा बचा, इस सिरीज में 2 से मल्टिप्लाई कर रहा हूं, तो 2-2, 4, फिर यह 8, 12, 16, और 20, यह भी एपी है, कॉमन डिफ्रेंस अलग है, लेकिन एपी तो है न, इस में 8-4, 4 आ रहा है, 12-8, 4 आ रहा है, सारवंतर अलग है, लेकिन एपी तो है, अब ब इवाइड कर रहा हूं, दो से भई, तो 2-2, 1, 4 बटा दो, 2, 6 बटा दो, 3, 8 बटा दो, 4, और 10 बटा दो, 5, यह भी एपी है, तो इस एपी में है न, अगर मैं एपी को इंक्रीज किया 2 से, डिक्रीज किया 2 से, मल्टिप्लाई किया 2 से, चाहे डिवाइड किया 2 से, जो भ हर टम में सेम जुड़े गया, तो कुछ जोड़ो, चाहे जो कुछ गटाओ, चाहे गुणा करो, चाहे भाग करो, जो प्राप्त श्रेणी होगी, वो समांतर श्रेणी होगी, एक तो यह प्राप्त श्रेणी लिखाई, नेक्स्ट प्रापरटी क्या है, नेक्स्ट प्रापर माल में कोई AP है, 2, 4, 6, 8, 10, एक और कोई दूसरी AP है, 3, 6, 9, 12 और 15, ये दो AP है, है ना, प्रापटी का है, if we add और subtract of corresponding terms of APs, अगर APs की corresponding terms को add या subtract करें, ये किसी समानतर शेनी में संगत बदों को जोड़ा जाए ये घड़ा दिया जाए, तो प्राप्ट शेनी समानतर शेनी होगी, अगर add और subtract करेंगे कोई भी 2 APs को, उनकी corresponding terms के साथ में, तो resulting series also क्या होगी, AP होगी, कैसे, ये दू AP है, first AP and second AP, अगर इनकी corresponding terms को मैं add करूँ, 3 plus 2, 5, 6 or 4, 10, 6 or 9, 15, ये 20 और ये 25, तो ये resulting series भी किस में है, AP में है, देख लो बली, 10 minus 5, 5, 15 minus 10, 5, 20 minus 15, 5, इनका common difference ही मा रहा है न, ये AP में है, तो किसी भी समानतर शेनी में है, अगर संगत बदों को या तो जोड़ो, या हो, तो प्राप्त शेनी भी क्या होगी, समानतर शेनी है न, किसी भी 2 series में है, अगर corresponding terms को या तो add करो, या subtract करो, resulting series क्या होगी, AP, subtract करके देखो, 3 minus 2, 1, 6 minus 4, 2, 9 minus 6, 3, 12 minus 8, 4, और 15 minus 10, 5, ये भी कह है, AP है, तो ये 7 property है थी AP की, जो तुमें एकदम याद ही होनी ची है न, और apply करना भी आनी चाहिए, question मनते हैं, इन property हो से question मनते हैं, property है use में आती रहती है, question थोड़े easy हो जाएंगे, अगर property है लगाओगे तो, ठीक है न, चालो, इस पर एक और question कर लेते हैं, फिर आज के लिए इतना ही करते हैं, एक question कर लेते हैं, question करते हैं, property है complete हो चुग है, last question, easy question बहुत, लेखो भी द्यान से क्या कह रहा है, यदि 1 upon B plus C, 1 upon C plus A, और 1 upon A plus B, A P में हो, तो सिद कीजिए, कि A square B square C square B, A P में होंगे, ठीक है न, if 1 upon B plus C, 1 upon C plus A, 1 upon A plus B, R in A P, then prove that, A square B square C square also in A P, तो यह proof करना है आपको, कि A square B square C square B, A P में होंगे, तो पहली बात, इसको proof करना है कि यह A P में, मैंने, सबसे पहले property क्या बढ़ाई थी, अगर A, B, C, हैना, सबसे first property, सबसे पहली बाली, अगर A, B, C, A P में है, तो इसका मतलब क्या समझेंगे अपन, कि 2 times of B equal to A plus C, B, B का double बराबर बलता है, पहला प्लस, तीसरा, हैना, 2B बराबर A plus, यह पढ़ा था, अब आज इसने question ने पूछ लिया, कि आपको यह सिद्ध करना है, आपको यह proof करना है, कि A square B square C square A P में है, तो यह अगर A square B square C square A P में है, इसका मतलब हमें क्या proof करना है, 2B square is equal to A square plus C square, वह यह property है, 2 times of middle equal to first and third का sum, हमें यह proof करना है, बात यह है, यह हमें को proof करना है, चलो, तो proof करने की तहरी करते है, इसने बोला क्या है, कि यह तीन नंबर A P में है, इसने बोला है, this, this and this are in A P, अगर यह तीन A P में है, इसका मतलब, कोई चीज A P में है, कैसे प उसका सारवंतर अगर बराबर है, तो वो A P में है, नहीं तो नहीं है, अभी कह रहे है, यह AP में है, इसका मतलब, इसका D हमेशा से में, D मतलब, A2 minus A1 बराबर होगा, A3 minus A2, तो 1 upon, C plus A, A2, 1 upon C plus A, A2 minus A1 कितना है, 1 upon B plus C, 1 upon B plus C ये बराबर होगा 1 upon A plus B A3 minus A2 के 1 upon A plus B minus 1 upon C plus A इसने का है कि ये AP में है तो A2 minus A1 A3 minus A2 के जरूर बराबर होगा ठीक है C plus A into B plus C LC में लिया C plus A से C plus A के या B plus C minus B plus C से B plus C के या क्या आएगा C plus A बराबर इसका LC में लिया A plus B into C plus A A plus B से A plus B के या C plus A minus C plus A से C plus A के या A plus B देखो C plus A और ये क्या है B plus C है और ये है A plus B into C plus A देखो बई solve कर रहा हूं B plus C minus C minus A minus C minus A अब कौन में क्या है C plus A into B plus C equal to ये क्या है बेटा A plus B into C plus A C plus A और minus का A minus का B तो देखो C से C गया A से A गया ठीक है क्या उपर बचा B minus A उपर बचा है B minus का A अपॉन में नीचे क्या बचा C plus A into B plus C देखो C plus A से तो C plus A काट दो बचा B plus C नीचे B plus C equal to में क्या है C minus B उपर है अपॉन में कितना है A plus B cross multiply करा दो यार तो यह है B minus A into A plus B B minus A into A plus B cross multiply करा दी है और यह सामने है C minus B into B plus C इससे देखो minus common ले रहा हूँ उससे क्या होगा यह बन जाएगा plus का A minus का B और यह A plus B है इससे भी देखो minus common ले लिया तो यह बन जाएगा B minus C into B plus C यह minus से minus खतम A minus B A plus B क्या होता है A square minus B square B minus C into B plus C क्या होता है B square minus C square उपर लिख रहा हूँ भी अपने पास यह आ गया कि A square minus B square equal to आ गया B square minus C square minus B square उदर बेज़ दो और minus C square इदर लिया हो तो A square plus C square equal to B square plus B square तो यह आ गया 2 times of B square 2 times of B square equal to A square plus C square यह तब ही आ सकता है जब A square, B square, C square किसमें हो? A P में हो अगर यह A P में होंगे तो B square का 2 times equal to क्या आएगा? A square plus C square यह प्रूफ कर जा है अपनने? hands proof तो यह अपने को प्रूफ करना था यह अपने प्रूफ कर दिया तो यह एक glass question था आज के glass का आज के लिए इतना ही करता है तेंक यू